दोस्तों, अगर आप यूज करते हैं realme gt 5 का फ़ोन और आप अपने फ़ोन में जब भी कोई कॉल रिकॉर्डिंग करते हैं, call recording file आप देखना चाहते हैं, call recording file कहाँ पे जाती है, तो चलिए आपको दिखा रहे हैं call recording file आप कैसे देखेंगे, कैसे सुनेंगे या डिलीट करना, शेयर करना है तो कैसे करेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। दोस्तों, अगर आप अपने फाइल मैनेजर के अंदर जाएंगे, यहाँ पे आपको कोई भी recording file नहीं मिलेगी, बल्कि आपको रिकॉर्डिंग नाम से सिर्फ यहाँ पे फोल्डर मिलता है। इसके अंदर देख सकते हो एक भी recording file नहीं मिलती है। जब से दोस्तों ये गूगल का नया डायलर आया है, ये गूगल डायलर मतलब सभी फ़ोनों में आया है। आप जब भी आप इसको कॉल रिकॉर्ड करते हो तो ये यहाँ पे दिखती है। आप जब भी कॉल रिकॉर्डिंग देखना चाहते हैं जिस भी नंबर की, उस नंबर पे क्लिक करते हो तो यहाँ आप देख सकते हैं सबसे लेटेस्ट रिकॉर्डिंग आप यहीं से प्ले कर सकते हैं अगर आपने कॉल को रिकॉर्ड किया है तो, और यहाँ पे डिलीट भी कर सकते हैं। लेकिन सारी रिकॉर्डिंग चाहिए तो यहाँ पे नंबर पर क्लिक करने के बाद हिस्ट्री का ऑप्शन देख सकते हो, दिख रहा है। हिस्ट्री के ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे इस नंबर की सारी रिकॉर्डिंग आपको मिलेंगी। यहाँ पे देख सकते हो, आप यहाँ से इसको प्ले कर सकते हैं। अगर कॉल को रिकॉर्ड किया है, लिसन टू रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिलेगा, जिस पर क्लिक करके कॉल रिकॉर्डिंग को सुन सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। अगर कॉल हिस्ट्री डिलीट कर देंगे तो रिकॉर्डिंग भी डिलीट हो जाएगी, इसलिए आप इसको कहीं पर शेयर कर सकते हैं। इसके बाद हिस्ट्री डिलीट कर सकते हैं।